आज हम आपको एक ऐसी स्त्री के बारे में बताने जा रहे हैं जो महाभारत युद्ध के बाद भीम को जलाकर भस्म कर सकती थी। आखिर क्या था इसके पीछे का रहस्य, आज की इस खास वीडियो में यही जानेंगे। आप देख रहे हैं the Bhakti. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि ऐसी ही खास लेटेस्ट अपडेटेड वीडियोस आपको जानने और सुनने को मिलती रहें। अपमान, न्याय, अन्याय, बदला और विध्वंसक, कुछ ऐसे शब्द हमारे दिमाग में आते हैं जब हम महाभारत का नाम सुनते हैं। महाभारत के हर चरित्र की एक अपनी ही कहानी है। हर किरदार का व्यक्तित्व उनकी परिस्थितियों, पुनर्जन्म आदि तत्वों से प्रभावित दिखाई देता है। उन किरदारों से आप खुद को जोड़कर देख सकते हैं। इसके अलावा महाभारत प्रतिज्ञाओं के लिए भी जाना जाता है। दोस्तों, महाभारत में जब दुर्योधन ने भरी सभा में द्रौपदी के चीर हरण करने का आदेश दिया था तो पांडव खेल के नियमों का पालन करते हुए मौन रहे, लेकिन प्रतिशोध की ज्वाला उनमें जल रही थी। भीम ने जब दुशासन को द्रौपदी के बाल खींचकर घसीटते हुए ले जाते हुए देखा तो भीम ने प्रतिज्ञा ली कि वो दुर्योधन और दुशासन के खून से द्रौपदी के बालों को धोएगा। कुरुक्षेत्र के युद्ध में भीम ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की। 18 दिनों तक चले इस रक्तपात के बाद विजय होकर पांडव गांधारी और धृतराष्ट्र से मिलने के लिए हस्तिनापुर आए। उस समय गांधारी बहुत क्रोध में थी। उस समय गांधारी भी अन्यायपूर्वक किए गए दुर्योधन के वध से क्रोधित थी। पांडव डरते डरते गांधारी के पास पहुंचे। दुर्योधन के वध की बात करने पर भीम ने गांधारी से कहा कि यदि मैं अधर्मपूर्वक दुर्योधन को नहीं मारता तो वह मेरा वध कर देता। गांधारी भीम से बहुत क्रोधित थी। धीरे धीरे सभी भाई गांधारी से मिलने लगे। भीम के बाद युधिष्ठिर गांधारी से बात करने के लिए आगे बढ़े। माता गांधारी बहुत ज्यादा क्रोध में थी। जैसे ही गांधारी की दृष्टि पट्टी से होकर युधिष्ठिर के पैरों के नाखूनों पर पड़ी, वो काले हो गए। यदि उस समय भीम गांधारी के चरणों में झुके नहीं होते तो वो गांधारी के नेत्रों से उत्पन्न हुई ज्वाला में जलकर भस्म हो जाते। ये देख अर्जुन श्री कृष्ण के पीछे छिप गए और नकुल और सहदेव इधर उधर हो गए। थोड़ी देर बाद जब गांधारी का क्रोध शांत हुआ तब सभी पांडवों ने उनसे आशीर्वाद लिया। लेकिन दोस्तों, आखिर वजह क्या थी कि गांधारी क्यों दुर्योधन के इस खास कार्य से इतना क्रोध में नहीं आई थी, जबकि भीम ने दुर्योधन को मारा, इस वजह से वो बहुत ज्यादा क्रोधित थी। दोस्तों, इसके पीछे आप ममता का प्रेम भी कह सकते हैं और साथ ही साथ ये भी कह सकते हैं कि एक भाई ने जब अपने ही भाई को मारा तो इस वजह से एक माँ का हृदय पूरी तरह से टूट गया। गांधारी के कोई पुत्र नहीं थे।
उसके बाद जब उनको 100 पुत्रों की प्राप्ति हुई तब उन्हें ममता का एहसास हुआ। ऐसे में उन्होंने दुर्योधन को ये भी कहा था कि युद्ध के अंतिम क्षण में वह एक बार नग्न अवस्था में उनके सामने आ जाए, जिसके कारण उनकी सारी शक्तियां दुर्योधन में समा जाएगी और उन्हें कोई नहीं मार पाएगा। लेकिन भीम अजेय था। भीम ने भले ही छल कपट से किया हो, लेकिन भीम ने दुर्योधन का वध कर ही दिया। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी, ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ। अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।